जैपूर से चलकर जैसलमेर की तरफ जा रही नीजी टेबल्स की बस रामदेवरा सीमा के अंदर फोंचते ही अग्यात लोगों का सिकार हो गई इस दोरान बस को रुखवा कर बस में बैटे सवारियों को नीचे उतार कर बस को आग के हवाले कर दिया गया घटना के बाद अपरा तफ्री का महोल हो गया बस में सफर कर रहे लोग अपनी जान बजाकर अपने सामान के साथ इधर उगर भागते नजर आये घटना की जानकारी पुलिस को मिलने पर रामदेवरा पुलिस घटना सलवर पहुंची और आग बुजाने के प्रयास दुरू की करीब आदे घंटे के बस चाथ मोखे पर पहुंची दमकल ने करीब एक घंटे के कड़ी मसकत के बाद बस में लगी आग पर काबू पाया